दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सवाई माधोपुर के टॉप फाइव टूरिस्ट पैलेस के बारे में जानेंगे। वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। अगर अभी तक Instagram पे फॉलो नहीं किया है, वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, जाके फॉलो कर लीजिए। चलिए चलते हैं। नंबर एक पर आता है रणथंभौर किला। रणथंभौर दुर्ग दिल्ली मुंबई रेल मार्ग के सवाई माधोपुर स्टेशन के पास में ही स्थित है। रणथंभौर किला नेशनल पार्क के भीतर सवाई माधोपुर शहर के पास पार्क भारत के स्वतंत्रता के समय तक जयपुर के महाराजाओं का पूर्व शिकार रहा है। यह किला 102 हेक्टेयर में फैला है, जो कि 10वीं शताब्दी ईसा पूर्व बनाया था। 2013 में विश्व धरोहर समिति ने सैंतीसवें सत्र में राजस्थान के पांच अन्य किलों के साथ रणथंभौर को राजस्थान के ग्रुप फोर्ट्स के तहत यूनेस्को विश्व विरासत स्थित घोषित किया था। नंबर दो पर आता है त्रिनेत्र गणेश मंदिर। यह मंदिर भारत के राजस्थान प्रांत में सवाई माधोपुर जिले में स्थित है, जो कि विश्व धरोहर में शामिल रणथंभौर दुर्ग के भीतर बना हुआ है। अरावली और विंध्याचल पहाड़ियों के बीच स्थित रणथंभौर दुर्ग में विराजे रणथंभौर के लाडले त्रिनेत्र गणेश के मेले की बात ही कुछ निराली है। यह मंदिर प्रकृति व आस्था का अनूठा संगम है। नंबर तीन पर आता है राजीव गांधी क्षेत्रीय प्राकृतिक विज्ञान संग्रहालय। प्राकृतिक इतिहास का क्षेत्रीय संग्रहालय सवाई माधोपुर या राजीव गांधी प्राकृतिक इतिहास का क्षेत्रीय संग्रहालय सवाई माधोपुर में प्राकृतिक इतिहास का देश का चौथा क्षेत्रीय संग्रहालय है, जो भारत के पश्चिमी क्षेत्र के पौधों, जानवरों और भूविज्ञान पर प्रदर्शित होता है। यह राम सिंहपुरा सवाई माधोपुर में स्थित है। नंबर चार पर आता है अमरेश्वर महादेव मंदिर। मंदिर के चारों ओर देखने पर दूर दूर तक फैली सुंदर हरियाली मन को मोह लेने के लिए काफ़ी है। साथ ही पर्यटकों को काफ़ी आकर्षित भी करती है। यह मंदिर राजस्थान के महत्वपूर्ण धार्मिक आकर्षणों में से एक गिना जाता है। यह मंदिर रणथंभौर और सवाई माधोपुर के बीच मार्ग पर स्थित है, जहाँ पर पर्यटक लोगों की आनाकानी काफ़ी लगी रहती है। लास्ट पाँच नंबर पर आती है शिल्पग्राम। शिल्पग्राम संग्रहालय भारत के सवाई माधोपुर से नौ किलोमीटर दूर रामसिंहपुरा गांव में पास स्थित एक शिल्प ग्राम है। यह एक जीवित नृवंश विज्ञान संग्रहालय है, जो विभिन्न भारतीय राज्यों, विशेष रूप से पश्चिमी भाग के शिल्प कला और संस्कृति में ज़बरदस्त विविधता को दर्शाया जाता है।